जेजेपी के प्रधान महासजिव दिगविजय सिंग चोटाला ने भाजपानेत्री सोनाली फोगाट की मौत के मामले में गहरा शरियंत्र होने की आशंका जताई है कैथल में एकनीजी कारिक्रम में शिर्कत करने पहुचे दिगविजय चोटाला ने कहा कि शुरवाती तौर पर सोनाली की मौत एक गहरा शरियंत्र लग रहा है और परिवार के लोग भी बार-बार बड़ी साजिश की बात कह रहे हैं उन्होंने कहा कि पहले गोवा से सोनाली की मडर मिस्ट्री को हार्ट अटेक का नाम दिया गया लेकि धीरे धीरे जब सबूत सामने आये तो हत्याकान की कले खुलकर सामने आने लगी दिगवजे सिंग चोटाला ने इस पूरे घटाकरम की सीबिया जाच के रानी की मांग की है उनका कहरा है कि सच तभी सामने आएगा जब जाच होगी दरसल सोनाली की मौत मामले में मुख्य आरोपी पिये सुधीर सांगवान समेट पांच आरोपी गिरफतार किये गए है बीते दिन सामने आई नई सीसी टीवे फुटेज में सुधीर सांगवान सोनाली फोकाट को जबरन ट्रक्स पिलाता हुआ भी दिख रहा है और इस बात को प्लस पूछताच में उसने कबूल भी किया है हलाकि सुनाली की मौत मामले में अभी कितने राज सामने आना बाकी है ये तो वक्त ही बताएगा लेकिन सुनाली की मर्डर मिस्ट्री में सफेद पोष्ट भी शामिल हो सकते हैं ऐसी आशंकाय लगातार परिवार की ओर से जताई चा रही है हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ध